Hello Friends, CAT 2019 की Official Candidate Response Sheet आ गई है जिसमें आपने अपने क्या answers मार्क करेते हैं, एक्चुल सही answers क्या थे, वो पूरी की पूरी details आ गई है IAM की तरफ से, तो इसकी help से आप अपना ROI score काल्कुरेट कर सकते हो, और आपके ROI score के basis पे क्या आपके expected percentile रहने वाली है, वो मैं आपको इस वी c.in पे जाओगे, जो आपका CAT का ID password था, उसे enter करोगे, एंट एंटर करने के साथ ही, जब आप login कर लोगे, तो आपको एक नया टैप दिख रहा होगा, candidate response, तो जैसी आप candidate response पे क्लिक करोगे, नीचे वो आपको बोलेगा, please click here to download candidate response for CAT 2019, तो जैसी आप click here पे क्लिक करोगे, आ आप अपने score calculate कर सकते हो, score कैसे calculate करेंगे, देखो, भाई आपके या तो answer सही होंगे, तो सही answer है, तो अपने आपको plus 3 दे देना, जो भी question MCQ वाले question थे, और आपके वो question गलत हुए है, तो उसमें अपने आपको minus 1 दे देना, अगर attempted नहीं है, तो 0 दे देना, जो भी आपके theta वाले question थे, जिसमें कोई भी option नहीं था, जिसमें आपने answer type किया था, उसमें चाहे गलत हो, चाहे आपका incorrect हो, अपने आपको 0 mark दे देना, और इसकी help से आप क्या कर सकते हो, अपना total score calculate कर सकते हो, तो individual section, चाहे वो verbal हो, LRDA हो, LRDA हो, क्वांस हो, तो तीनों का आप individual score अप calculate हो जाएगा, जो cat 2019 का score है, अब क्योंकि paper सिर्फ दो ही slot में होता है, तो बहुत जादा scaling में change नहीं आता है, तो जो आपका raw score है, वही more or less, आपका scaled score रहने वाला है, बहुत ही minor सा change रहता है, तो उसके basis बाप अपनी percentile calculate करोगे, इस chart से, तो अपना देखो आपका overall score क्या ब cut off रहने वाली है, तो आप देख सकते हो, verbal में, LIDI और quantino में individual आपकी क्या cut off बन रही है, क्या percentile बन रही है, and most importantly, overall, आप इस साल cat में क्या score कर रहे हो, क्या percentile आ रही है, उसके basis बाप जो अगर आपको college के forms बनने है, वो आप भर सकते हो, and आप अपने better तरीके से strategize कर सकते ह आगे की planning, तो I hope आपके paper अच्छे गए है, response rate में आपके answer जादर जादर correct आए है, so all the very best, thank you so much, and take care.